तो दोस्तों चलिए यहाँ पर बात करें Qatar T twenty pro league जो यहाँ पर खेला जाएगा, न्यू मैच है। वैसे इस सीरीज का ऑलरेडी एक मुकाबला चल रहा है, लेकिन यह मुकाबला खेला जाएगा HUR versus GAM के बीच यह मुकाबला खेला जाएगा। मेरे भाई अगर यदि देखा जाए तो 2023 में बहुत सारे प्लेयर खेले थे इसमें से, और बहुत सारे प्लेयर जो इंटरनेशनल क्वार्टर देश जो है कंट्री उनके तरफ से मिलेंगे, तो काफ़ी कमाल का मैच होगा। इनके पास जो है लीग खेले हुए बहुत सारे प्लेयर हैं और इनके पास जो है भाई इंटरनेशनल टाइप के प्लेयर हैं। तमाम चीज़ें देखेंगे, एक शानदार टीम बनाने का प्रयास करेंगे। यह मुकाबला देखा जाए मिनी जीएल के दृष्टि से ठीक ठाक लग रहा है, बाकी इन्वेस्ट क्या करना है नहीं करना है वो मैं लाइनअप वक्त आपको बता दूंगा। लाइनअप वैसे ठीक ठाक टाइम पे आ जाता है, जितना टाइम पे आता है वो हम लोगों के लिए पर्याप्त है। तो मेरे भाई कोई भी न्यू डोमेस्टिक मैच हो या फिर ये सीरीज हो पूरे हमारे साथ खेलना चाहते हैं तो हमारे Teligram channel को आपको ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वहाँ पर मिलेगा आपको फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। इनके अलावा जीएल का team, pitch report, playing 11, यानी एक शानदार टीम बनाने में जितने चीज़ों की आवश्यकता होती है मेरे भाई सारा कुछ Teligram channel पे ही प्रोवाइड करता हूँ, तो आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है। जी हाँ मेरे भाई, हमारा Teligram channel आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, चौवन दशमलव तीन के सब्सक्राइबर के आसपास। वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक या फिर वीडियो के फर्स्ट कमेंट जो होता है वहाँ पर लिंक होगा। ब्लू कलर में सौरभ सामाजिक चौरासी, उसी पे क्लिक यानी टच करोगे सीधे हमारे Teligram channel चौवन हज़ार प्लस वाले पे आओगे, बिल्कुल फ्री में टीम वगैरह ले जा सकते हो, कहीं कोई दिक्कत की बात होना नहीं चाहिए। तो मेरे भाई यहाँ से आपको मैं थोड़ा सा समझाने का प्रयास करूँगा। देखो यहाँ से टीम का हिस्सा है भेली राज। भेली राज कितने नंबर पे आता है मेरे भाई? पाँचवें नंबर पे आता है। बाकी यहाँ से देखोगे HUR के टीम की तरफ से ओपन करता है मेरे भाई ए गणेश के साथ। यहाँ पर देखोगे नाबिद अख्तर यहाँ से ओपन करना चाहिए। दोनों का रिकॉर्ड देखा जाए तो ठीक ठाक है, बुरा ऑप्शन तो नहीं मान सकते हैं। तो इन बातों को ध्यान यहाँ से रखना। ये दो आता है मेरे भाई ओपन। देखो मेरे भाई ये न्यू सीरीज है तो इनको मैं इस जरिए समझाता हूँ कॉम्बिनेशन के जरिए, और वहाँ पर रिकॉर्ड भी मैं दिखाऊंगा, ज़्यादा आपको समझ में आएगा। चलिए यहाँ से बात करते हैं। देखो सबसे पहला चीज़ है कि ये विकेट कीपर, ये विकेट कीपर देख रहे हो ना मेरे भाई, ये जो है ना क्वार्टर देश जो इंटरनेशनल प्लेयर है, ये ये इंटरनेशनल प्लेयर हो गया। तो मेरे भाई यहाँ से देख सकते हो आई लेंजे की बात का ओपन आटा विकेट कीपिंग की भी भूमिका, तो इंटरनेशनल का प्लेयर है भाई, तो ये तो सौ परसेंट हम लोगों की टीम पे होना चाहिए, यहाँ से कोई दिक्कत की बात होना भी नहीं चाहिए। तो हम लोग विकेट कीपिंग सेक्शन में इनके साथ यहाँ से चल जाते हैं। बाकी यहाँ से देखोगे एम रिजलन इकबाल की बात किया, इनका रिकॉर्ड क्या कहता है यहाँ से हम लोग समझेंगे। ये भी मेरे भाई जो है ना इंटरनेशनल प्लेयर हैं। यहाँ से देखोगे मेरे भाई मोहम्मद रिजलन की बात किया तो यहाँ पर नेपाल के खिलाफ जो टी ट्वेंटी हुआ था वहाँ पर खेला था। ये कितने नंबर पे यहाँ पर टी ट्वेंटी में आता है देखा जाए तो छठे नंबर पे आता है। आई लियांजे जो है वो तीसरे नंबर या फिर ओपन भी करता है।
तो कुल मिलाकर मेरे भाई दोनों विकेट कीपर हमें लगता है कि ठीक ठाक चॉइस यहाँ से होना चाहिए। अगर जो देखा जाए तो दोनों इंटरनेशनल प्लेयर है मेरे भाई। इनके अलावा इनका रिकॉर्ड देखा जाए तो मेरे भाई इनका रिकॉर्ड मुझे खास लगा नहीं। जी एम के प्लेयर के ऊपर मैं अभी बात यहाँ से कर रहा हूँ। बाकी देखा जाए यहाँ से एस जोय एरले की बात की जाए तो इनका भी रिकॉर्ड मुझे खास नहीं लग रहा है। क्या हम लोग अपने टीम पे इनको लेना चाहिए, उनके अनुसार देखते हैं। तो भाई कुल मिलाकर देखा जाए इन्होंने 2018 में मैच खेला था, जहां पर इनका मैच जो था वो ओडीआई का था, काफ़ी ज़्यादा गेंदे लिया था। देखोगे लास्ट के इनका पाँच मैच तो एक इकतालीस और एक पचहत्तर का भी योगदान आया, लेकिन गेंदे बहुत ज़्यादा ले लिए थे। तो इन बातों को थोड़ा सा हम लोगों को समझना चाहिए। बाकी एफ जावेद की बात करिए, ये भी ठीक ठाक प्लेयर है मेरे भाई, इन्होंने 2023 में मुकाबला खेला। तो मेरे भाई अपनी टीम की तरफ से 2023 में जो था ना ओपन कर रहा था, ओपन कर रहा था लेकिन कुछ खास नहीं कर पा रहा था। मोहम्मद रिजलन जो है वो विकेट कीपर इंटरनेशनल जो मैंने दिखा, यहाँ पर देखो इस लीग पे ये वन डाउन आ रहा था। तो चाहो तो इनके साथ जा सकते हो, लेकिन प्लेयर तो हर सीजन हर सीरीज खेलता है, लेकिन रिकॉर्ड अच्छा नहीं है। इनके अलावा डी पटेल, डी पटेल का रिकॉर्ड मुझे मिला नहीं, तो इनके ऊपर मैं बात ना करूं। अगर यदि खेलता है तो मैं आपको अब Teligram channel पे अपडेट करूं। एन सर्वर का भी रिकॉर्ड मुझे नहीं मिला है। यहाँ से देखा जाए तो ये चार प्लेयर का रिकॉर्ड मुझे मिला है। बाकी यहाँ से देखा जी एम के तरफ से तो यहाँ से एच लियाकत अली की बात की जाए मेरे भाई तो ये थोड़ा सा जो है ना असरदार साबित हो सकता है। लेकिन मेरे भाई ये इंपॉर्टेंट है, लेकिन मुझे ज़्यादातर इनका रिकॉर्ड मुझे ठीक ठाक लगा नहीं। एक गणेशन का रिकॉर्ड हमने दिखा है, ये ओपन सॉरी यहाँ से अभी मैं हम लोग जो है जी एम के प्लेयर के ऊपर बात कर रहे हैं। के शहजाद के ऊपर बात की जाए तो इनका भी रिकॉर्ड मुझे खास मिला नहीं और खेलने के चांस थोड़ा कम रहेगा। इनका रिकॉर्ड थोड़ा बहुत ठीक ठाक लगा था और ज़्यादा जगह इन्होंने खेला भी नहीं था। के शहजाद को बाद में हम लोग देखेंगे। एम मोहम्मद की बात की जाए मेरे भाई तो एम मोहम्मद का भी रिकॉर्ड मैं देख रहा हूँ, ज़्यादा कोई खास प्लेयर है नहीं, अगर यदि चाहो तो इनके साथ जा सकते हो। बाकी यहाँ से देखा जाए तो मेरे भाई 2023 में इन्होंने एक मुकाबला खेला था जहाँ पर इन्होंने तीन विकेटें ले गए थे। तो ये यहाँ से इंपॉर्टेंट रहेगा। ये देखो भाई ये इंटरनेशनल प्लेयर है, इनको तो ड्रॉप कर ही नहीं सकते। ज्ञान मुनावीरा की बात किया, क्वार्टर देश का इंटरनेशनल गेंदबाज है, तो ये 100% टीम पे आना चाहिए। मोहम्मद इमरान अशरफ की बात की जाए तो इनका भी रिकॉर्ड बहुत बढ़िया है, लेग स्पिन गेंदबाजी करता है, ये भी इंटरनेशनल प्लेयर है, तो इनको भी आप ड्रॉप नहीं कर सकते हैं। बाकी अन्य के ऊपर देखा जाए तो इनका ये भी लेग स्पिनर है और इन्होंने एक मुकाबला खेला, इन्होंने भी तीन सफलता ले गया, तो यहाँ से भी इनके टीम में ये इम्पोर्टेंट रहेगा। इनके अलावा देखा जाए आर अतीफ की बात की जाए तो आर अतीफ यहाँ से रिकॉर्ड तो मुझे मिला नहीं थी इनके ऊपर ड्रॉप करके, जिनका रिकॉर्ड नहीं मिला झूठ फूस के करके। टी संजीवा की बात किया, लास्ट सीजन 2024 में ही एक सीरीज हुआ तो वहाँ पर इन्होंने टी टेन का खेला था, लेकिन पाँच मैच में इन्होंने चार मैच में गेंदबाजी किया, चारों बार जो है विकेट लेस गया। तो आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हो कि ख़राब फॉर्म में चल रहा है। हालांकि इनके पास थोड़ा अनुभव है, ये इन बातों को ध्यान रखना चाहिए। ये नवाफ नवाफर की बात के इनका भी रिकॉर्ड खास नहीं है, और ख़ास क्या इनका रिकॉर्ड मुझे शायद मिला ही नहीं है, तो इनके ऊपर भी जाकर हम लोगों को कोई फ़ायदा होना नहीं चाहिए। बाकी भाई इनकी बात की जाए तो इनका भी रिकॉर्ड खास नहीं मिला, तो यानी कि जी एम के तरफ से इतने सारे प्लेयर आपको ठीक ठाक नज़र आएंगे, बाकी अन्य खेलता है तो उसको अपने टीम पे ले सकते हैं। तो ये आप स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हो। बाकी यहाँ से चलिए अब हम लोग बात करते हैं दूसरे टीम का, जो काफ़ी ज़्यादा भारी भरकम में लीग ये खेल कर आ रही हैं। पहला नाम यहाँ से देखोगे ए नासिर उद्दीन की बात की जाए तो भाई 2023 में इनकी टीम ने एक मुकाबला खेल रखा था, तो इनके ऊपर बात करते हैं, इनका टीम आपको सोलिड नजर आएगा। असर महमूद की बात के तीन ओवर में एक सफलता ले गया। अब्दुल केदर की बात के चार ओवर इन्होंने कंप्लीट गेंदबाजी किया था, उन्नीस रन देकर तीन विकेटें ले गया। वो उमर हयत की बात के तीन ओवर मात्र बारह रन दिया, एक ही सफलता ले गया, लेकिन क्या गेंदबाजी किया भाई। हादी की बात करें तीन ओवर दस रन देकर भाई चार विकेट ले गया, क्या गजब का प्लेयर है। ये पॉल की बात करें इन्होंने एक विकेट ले गया। अब इनकी बल्लेबाजी क्या रहे, बल्लेबाजी ठीक ठाक ही रही, लेकिन भाई काफ़ी ज़्यादा विकेटें गिर रहा है। यहाँ से देखोगे ये गणेश की बात किया सत्रह का योगदान दिया, नवीद अख्तर छः का योगदान दिया। सुनील अलेक्जेंडर की बात करें कैप्टन साहब एक, अरीफ नासिर उद्दीन की बात की जीरो, हादी जो कि गेंदबाजी से कमाल किया यहाँ पर नौ दिया। विकेट कीपर आरसिक की बात की आठ का योगदान दिया। इनके अलावा पी रविचंद्रन जीरो पे गया, अब्दुल केदर नौ का यहाँ पर योगदान देते गया। एक और स्कोर कार्ड यहाँ से एच यू आर के टीम का देखते यहाँ से पहले गेंदबाजी यहाँ से फिर से करता। असर महमूद चार ओवर पंद्रह रन देकर एक विकेट, अब्दुल कादिर की बात के चार ओवर बत्तीस रन देकर एक विकेट, हादी की बात के तीन ओवर में छब्बीस रन कोई सफलता नहीं। वो उमर हयात ने दो ओवर की ही गेंदबाजी की। अरीफ नासिर उद्दीन ने भी यहाँ पर गेंदबाजी की, हालांकि काफ़ी ज़्यादा महंगा साबित हुआ, कोई सफलता नहीं मिला। ये गणेशन ने भी यहाँ पर गेंदबाजी कर दिया। तो भाई इनके पास गेंदबाजी विकल्प थोड़ा सा ज़्यादा आपको देखने को मिलेगा। यहाँ से बल्लेबाजी देखो, सेम बल्लेबाजी उसी प्रकार से इनका आ रहा है जो टॉप ऑर्डर आपको पहला स्कोर कार्ड में हमने दिखाया था। यहाँ से देखोगे सुनील अलेक्जेंडर ने चौवन और शतकीय पारी, पी रविचंद्रन चौहत्तर का योगदान देता है, जहाँ पर छः जबरदस्त छक्का भी रहता है। भाई ज़्यादा कुछ नहीं, चलिए कॉम्बिनेशन देखते हैं, लेकिन इससे पहले यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया मेरे भाई तो कर दो, बहुत चीज़ें आपको फ़ायदा मिलेगा। अभी फिलहाल के लिए देखा जाए तो मैं एक विकेट कीपर के साथ जाना पसंद करूंगा, तो वो विकेट कीपर आई लेंजे हमारा होना चाहिए। बल्लेबाजी सेक्शन में देखोगे एन अख्तर है, एफ जावेद है, इनका भी रिकॉर्ड ठीक ठाक है, चाहो तो ले सकते हो, इनका भी रिकॉर्ड मैंने दिखाया।
लेकिन मैं यहाँ से एन अख्तर के साथ यहाँ से जाना पसंद करूँगा। एच लियाकत अली ज़्यादा खास रिकॉर्ड लगा नहीं, लेकिन ठीक ठाक है। ये गणेशन एक मुकाबले में गेंदबाजी किया, एक मुकाबले में गेंदबाजी नहीं किया, इन बातों को ध्यान रखना। वो उमर हयत ये इंपॉर्टेंट रहेगा। यहाँ से टी उंद्रे, यहाँ से इन्होंने अच्छा एक ही मैच खेला जहाँ पर तीन सफलता ले गया। इनके अलावा गेंदबाजी में यहाँ से देखा जाए मेरे भाई आदि यहाँ से कैप्टन बीसी का तगड़ा वाला चॉइस रहेगा, जिस तरह से ये गेंदबाजी बल्लेबाजी करता है, एक इधर इंपोर्टेंट रहेगा। जुई मुनावेरा की बात करें इंटरनेशनल गेंदबाज है तो आप छोड़ नहीं सकते, ये भी इंटरनेशनल गेंदबाज है। ए महमूद जो कि पावर प्ले से ही स्टार्ट ये कर देता है गेंदबाजी करना। बाकी यहाँ से देखोगे लास्ट प्लेयर के ऊपर तो यहाँ से बहुत सारे चॉइस आपको मिल जाएंगे। आरतीफ जबीर की बात की जाए, इनके साथ चाहो जा सकते हो। बाकी यहाँ से जो ठीक ठाक चॉइस है, इन्होंने लगातार मैच खेला, यहाँ से पिक करता, बाकी इसमें से जो नहीं खेलेगा वो अपनी टीम पे ले सकते हो। एच लियाकत अली को लोगों ने कैप्टन बीसी दिया, बिल्कुल देना भी चाहिए। ये गणेशन को मैं यहाँ से बीसी देता हूँ, आदि के ऊपर मैं कैप्टनसी जा रहा हूँ जो कि ठीक ठाक गेंदबाजी करता है। फिलहाल के लिए मेरे भाई ये टीम बन जाता है। इस टीम पे जो भी चेंज होगा आपको अपडेट कर दिया जाएगा। कहाँ? अपने Teligram channel Domestic Playing 11 पे। तो आशा करते हैं भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट अच्छा जाए। आप लोग भी भगवान से यही दुआ करो।